हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपसे बात करूँगी, ये देखिए सुंदर सुंदर से प्रिमरोज के फ्लावर्स दिखाते हुए आपसे बात करूँगी कोलियस की केयर हमें सर्दियों में कैसे करनी चाहिए। अभी देखिए कुछ जगहों पर सर्दी कम होने लग गई है और कुछ जगहों पर अभी भी सर्दी बहुत पड़ रही है। तो जिन जगहों पर अभी भी बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है उन जगहों के लिए आज मैं बात करती हूँ कि विंटर में कोलियस की केयर कैसे करनी चाहिए। देखिए कोलियस जो है वैसे तो इस तरह का पौधा है कि इसको सुबह की ठंडी ठंडी एक आधा घंटे की धूप मिल जाए या फिर इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट अच्छी सी मिल जाए तो कोलियस बहुत अच्छा चलता है। बारह महीने की बात अगर मैं करती हूँ, सर्दियों को छोड़ के, है ना, इनडायरेक्ट ब्राइट सी लाइट हो उसमें अच्छा चलता है। कोलियस के पौधे की जो एज होती है ये एनुअल नहीं है, ये ये एक तरह से एनुअल की तरह ही बिहेव करता है ज़्यादातर जगहों पर। कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पर ये ज़्यादा चल जाता है, लेकिन एनुअल की तरह ही, मतलब ये पेरिनियल तो है लेकिन एनुअल जैसे करता है। मैं बताती हूँ इसको पेरिनियल कैसे बनाया जा सकता है। तो इसका क्या होता है कि पौधा जब बहुत मैच्योर हो जाता है तो उसमें से कटिंग लगा लें आप, ये देखिए। तो विंटर में केयर की आज हम बात कर रहे हैं, तो विंटर में केयर जो है वो इसकी हमें क्या करनी है, जैसे इसको इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट चाहिए, है ना, लेकिन विंटर में सर्दी भी बहुत पड़ती है और ये पौधा बड़ा कच्चा पौधा होता है। आप देखिए बड़ी सॉफ्ट डंडी होती है, इसका कच्चा पौधा होता है, फट से ऐसे टूट जाता है। हर्बेशियस प्लांट है ये, थोड़ी हार्ड स्टेम नहीं होता है इसका। तो क्या होता है कि ऐसे पौधे, ये देखिए, ये ऐसे पौधे जो हैं उनको क्या होता है, सर्दी में बहुत ज़्यादा जब ठंड होती है तो अगर आप तब भी आप इसको बिल्कुल छाया में रखेंगे और पानी आपने ज़रा सा उन्नीस इक्कीस दे दिया तो ये आपका पौधा गल जाएगा, इसकी ग्रोथ नहीं होगी। सबसे बड़ी बात, अगर आपने सर्दियों में भी इसको बिल्कुल छाया में रख दिया तो सर्दी में आपको क्या करना है कि इसकी जो जगह है वो आपको इसको बदल देनी है। सर्दी में आपको इसको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर इसको, जैसे मैंने कहा मॉर्निंग की एक दो घंटे की धूप है तो एक दो घंटे से थोड़ी सी ज़्यादा धूप इसे मिले। गर्मियों में तो आप इसको जहाँ धूप नहीं है और अच्छी सी इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट है वहाँ पर इसको रखेंगे तो ये बहुत अच्छा चलता है। हल्की सी मॉर्निंग की धूप मिलेगी तो और अच्छा चलता है। बाकी ज़रूरत नहीं है इसको मॉर्निंग सन की भी, बाकी के बारह, और गर्मियों में तो मॉर्निंग सन की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। गर्मियों में तो इसको आप इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट वाली जगह में देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी खूबसूरत हैं। देखिए नेचर, प्रकृति ने कितने रंग भरे हैं, आप देखिए नेचर।
तो उसकी ज़रूरत नहीं होती है आपको बिल्कुल भी धूप की। गर्मियों में जैसे मई, जून वगैरह में, जुलाई से लेके नवंबर तक आप इसको मॉर्निंग की हल्की सी धूप मिले तो ये बहुत अच्छे चलते हैं। और फिर अभी तो हम सर्दी की बात कर रहे हैं तो सर्दी में आप इसको ऐसी जगह रखें जहाँ इसको कम से कम दो तीन घंटे की सुबह की तो उसमें उससे क्या है, ये कलर्स अच्छे आएँगे देखिए। और ज़्यादा धूप वाली जगह में अगर हम रख देंगे इसको, चार पाँच घंटे वाली धूप वाली जगह में रख देंगे तो ये पत्तियों में कलर आने की बजाय वो फेड होने लग जाएँगे। आप देखिए, मैं इसको सारा साल कोलियस को मिडल फ्लोर गार्डन में रखती हूँ और सर्दियों में मैं इसको टॉप वाले गार्डन में ले आती हूँ, क्योंकि टॉप वाले में देखिए ऐसे, ये देखिए, ये इसका कलर थोड़ा सा हल्का है, ये नेचुरली हल्के रंग वाला पौधा है तो ऐसा फेड हो जाते हैं अगर आप दूसरों को रख दें ना। और यहाँ पे थोड़ी सी इस जगह पे धूप इसको ज़्यादा मिल रही है तो ये पत्तियाँ फेड हो रही हैं। इस लाइन में भी इस जगह ज़्यादा आ रही है, इन गमलों के बीच में से होके आती है ना धूप, तो इस जगह जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा पड़ रही है धूप, इसलिए ये थोड़ा सा पत्ती फेड हो रही है। तो तो एक चीज़ तो आपको करना है कि इसको सर्दियों में थोड़ी सी ऐसी जगह रखें जहाँ पर धूप इसको थोड़ी सी मॉर्निंग की दो एक घंटे की या डेढ़ घंटे की, अगर आपके यहाँ नहीं है तो डेढ़ घंटे की, और और भी नहीं है तो ऐसा जगह रख सकते हैं जहाँ पास में धूप हो। जैसे अब इस टाइम यहाँ पे धूप इतनी नहीं आ रही है, थोड़ा सा ये देखिए, लेकिन उस धूप की गर्माइश है इनके, इनमें, है ना, तो ये ज़्यादा ठंड से मरेंगे नहीं, ऐसी जगह रखें। एक दो तीन घंटे की धूप में आप इसको सर्दी में उस जगह शिफ्ट कर दें जहाँ थोड़ी गर्माइश मिले। बिल्कुल जैसे मिडल फ्लोर में मेरे धूप नहीं होती है तो इसमें मैं वहाँ इतना नहीं इनको रख रही हूँ। अगर मैं रखूँगी भी तो वहाँ पे इनकी ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं होगी। और पानी जो है वो ये बहुत ज़्यादा नहीं देंगे आप सर्दियों में। सर्दियों में इसको पानी जो है वो <coughs> बस आप इसकी जो मिट्टी है ना वो जब सूख जाए तभी देंगे। देखिए अभी मेरे, मैंने इनको कल दिया है पानी, तो मिट्टी अभी देखिए ऐसी सूखी हुई मिट्टी देखिए मेरे यहाँ, ये इसको कहते हैं मॉइस्ट मिट्टी। कई लोग मुझे पूछते हैं मॉइस्ट क्या है, देखिए ये मॉइस्ट है, इसमें पानी भी है लेकिन फिर भी ये मिट्टी देखिए ऐसे है, फ्री फ्लोइंग है, है ना। जो मिट्टी ऐसे बंध जाए पानी से, यूँ बहुत ज़्यादा पानी ऐसे, वो ये ऐसी ऐसी होनी चाहिए, इसको मॉइस्ट कहते हैं। हल्की सी पानी भी है लेकिन वो चिपक नहीं रही है मिट्टी, ऐसी मिट्टी मॉइस्ट होती है। तो ऐसी रखें मिट्टी, पानी जो है इसमें जैसे गर्मियों में देते हैं उससे कम दें। पत्तों को इनके अच्छी तरह धोएँ, इसको मॉइस्चर भी अच्छा लगता है। जब पानी दें तो पाइप से अच्छी तरह पत्तों को धो दें, उससे इस पर मिट्टी भी नहीं आएगी। और दूसरा, सर्दियों में क्या होता है, जैसे रात को ओस पड़ती है, तो ओस पड़ने से क्या होता है कि पत्तों पर मॉइस्चर जमा हो जाता है, पानी सा ओस जमा हो जाती है। फिर जब दिन के टाइम थोड़ा सा हवा चलती है, हवा में तो देखिए डस्ट पार्टिकल्स होते ही हैं तो वो डस्ट पार्टिकल्स गीले गीले पत्तों पर बैठ जाते हैं। तो वो जो है इसलिए इनको सर्दी में स्पेशली आपको फूलों के पौधों के पत्तों पे पानी तो नहीं जाना, ये जो कच्ची पौधा है इसके पत्तों पे पानी नहीं डालना है आपको, लेकिन कोलियस के पत्तों को आपको अच्छी तरह से नहला दें। जब भी पानी दें एक दिन छोड़ के तो आप इसके पत्तों को अच्छी तरह से नहला दें ताकि पत्तों पर, ये देखिए अभी इस पर ये डस्ट है, ये देखिए डस्ट, ये देखिए डस्ट नहीं जमा होनी चाहिए, है ना। पानी नहलाएँगे तो डस्ट अपने आप हटेगी, डस्ट हटे हटेगी तो पौधे जो हैं कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करेंगे पोर्स के थ्रू, पोर खुलेंगे उसके। तो इसलिए पत्तों को, पौधे को जब भी पानी दें एक दिन छोड़ के, दो दिन छोड़ के, जब देखें आप कि आपके पौधे की मिट्टी जो है वो सूख रही है, बिल्कुल ऐसा नहीं कि दो चार दिन ही हो गए बहुत सूखी हुई पड़ी है, थोड़ा सा ये बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन फिर भी पौधा फ्रेश रहता है जब उसको आप बहुत ज़्यादा प्यासा नहीं मारते हैं, है ना। ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी, प्यासा भी नहीं मारना है पौधे को। जैसे आपको ऊपर की मिट्टी सूखी दिखे पानी दे दें इसको, है ना, और नहला दें। अब मैं आपको फ़र्क दिखाती हूँ। देखिए ये जो पौधा आप देख रहे हैं ना, अभी जो मैं पौधे दिखा रही थी इस पौधे को उनसे ज़्यादा धूप मिलती है, तो देखिए इसकी ग्रोथ ज़्यादा अच्छी है, ये देखिए, है ना। तो थोड़ा सा इनको धूप मिले तो सर्दियों में, है ना, तो थोड़ी सी इनकी ग्रोथ जो है वो अच्छी होती है। ये देखिए सारा दिन की नहीं, वही जो मैंने कहा सुबह सुबह की दो घंटे तक की, तीन तक की भी चलेगी। ये देखिए इस पे अभी भी धूप आ रही है, देख रहे हैं आप। शेडिंग देखिए कितनी अच्छी होती है। तो पानी थोड़ा सा कट करना है दो दिन में एक बार, जब मिट्टी सूखी दिखे तब पत्तों को नहलाना ज़रूर है, ताकि जो ओस से इनको नुकसान होता है, ओस बहुत नुकसान करती है इनके ऊपर, मिट्टी जम जाती है, इनके पोर्स जम जाते हैं, बंद हो जाते हैं, जाम हो जाते हैं, तो इसलिए इनको नहलाना ज़रूरी है आपको। और आपका पौधा अगर छोटा है तो आप सर्दी में भी कर सकते हैं। ये जो ऊपर पत्ते आते हैं इसको हल्का सा आप पिंच कर दें थोड़े थोड़े दिनों बाद, ये नहीं कि जब भी आए तभी कर दें, थोड़े थोड़े दिनों बाद इसको पिंचिंग करेंगे तो आपका पौधा थोड़ा सा बुशी बनता है। लेकिन ये वाली जो पिंचिंग है ना, ये आपको बिल्कुल सर्दियों में कम करनी है, जैसे आपको महीने में एक बार कर दें। लेकिन अब जो फरवरी का महीना आ रहा है ना, इस फरवरी के महीने में आपको इसकी पिंचिंग करनी शुरू कर देनी है, ताकि अब जो है इसकी ग्रोथ बढ़ेगी। तो अब इसकी पिंचिंग अभी मैं एक आधा दिन में आ, वैसे मुझे अभी फरवरी का ही डालना चाहिए था, लेकिन एक व्यूअर है उनकी डिमांड आ रही थी कि आप सर्दियों में कोलियस की केयर बताएं, तो मैं सर्दियों में केयर बता रही हूँ, नहीं तो वो बुरा मानेंगे। तो ये देखिए, ये क्योंकि अभी सर्दी बहुत जगह तो पड़ रही है, अभी ऐसा ख़त्म नहीं हुई है सर्दी।
देखिए कितना अच्छा वेरिएशन है। ऊपर वाला जो मैंने आपको दिखाया था उसके और इसके वेरिएशन अलग है। देखिए उसमें ग्रीन ग्रीन ज़्यादा है, इसमें रेड है। ये वाला देखिए कितनी वैरायटीज दिखा दी मैंने आपको कोलियस की। वो ऊपर जो आपको दिखाया था उससे ये भी अलग है। देखिए तो ये Coleus की केयर आपको करनी है सर्दी में। खाद वाद जो है आपको लिक्विड खाद जो है महीने में एक बार दें, बहुत ज़्यादा नहीं दें इसको, क्योंकि ये फ्लावरिंग प्लांट नहीं है और इसमें फ्लावर वाली खाद नहीं दें, है ना। इसमें वो दूसरी वाली एनपीके दे दें, बहुत है। या इसमें आपको सरसों खली वाली खाद हर हफ्ते जो हम फ्लावरिंग प्लांट को मैं कहती हूँ वो नहीं देनी है। इसको आपको सिर्फ सिंपल सी जो वर्मी कंपोस्ट है या गोबर की जो आपकी खाद है उसको पानी में भिगो दें और ओवरनाइट भीगने के बाद देखिए अब इसमें से मैंने थोड़ी सी इसकी पिंचिंग करी है, थोड़ी सी स्टेम्स इसके काटे हैं ताकि ये और बुशी हो जाए। तो बस उसको ओवरनाइट भिगो दें खाद को, एक बाल्टी पानी में एक दो मुट्ठी खाद भिगो दें और वो वाली खाद इसको दें। इसको वो जो सरसों खली वाली खाद जो है वो ज़्यादा नहीं, नहीं दें। इनको नाइट्रोजन चाहिए क्योंकि ये पत्तों के लिए उगाए जाते हैं। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि आपको इसको सरसों खली वाली खाद नहीं देनी है और इसको खाद जो है लिक्विड वाली खाद भी जो है वो पंद्रह या बीस दिन में एक बार दे दें, जिसको महीने में एक बार भी कई बार मैं कह देती हूँ, वो दें। और सिर्फ वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद दें या फिर N P K nineteen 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 एक लीटर पानी में एक चम्मच घोल के वो दे दें आप इसको बीस दिन में एक बार। ये इसके लिए बहुत ज़रूरी है, ये बहुत खास याद रखना है आपको चीज़। तो बस फ्रेंड्स, आपको विंटर में Coleus की इस तरह से केयर करनी है। इसको बहुत ज़्यादा ठंड से, फॉग से आ, नुकसान हो सकता है। तो उसका एक इलाज जो मैंने अभी आपको बताया कि पत्तों को नहलाएं, उससे क्या होता है इस पे फॉग वगैरह का असर पौधे पे नहीं हो पाता है। और पौधे की मिट्टी को बहुत ज़्यादा सूखने नहीं दें। अगर पौधे की मिट्टी सूखी रहती है ना तो जो कोहरा वगैरह पौधे को बहुत नुकसान देता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि खेतों में रात के टाइम पानी ज़्यादा लगाया जाता है। पौधे को मिट्टी गीली रहेगी तो उस पर कोहरे का असर कभी नहीं होता। सूखे पौधे पर बीमारियां भी ज़्यादा असर करती हैं, तो इसलिए अपने पौधे को कभी भी प्यासा मत मारें, उसकी मिट्टी पे ध्यान रखें, जैसे ही मिट्टी सूखती है उसको पानी दें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.